नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi news. बॉलीवुड अभिनेता सुशांत सिंह राजपूत की मौत के मामले में मुजफ्फरपुर जिला कोर्ट ने आज एक अहम आदेश जारी किया है। कोर्ट के आदेश के मुताबिक 8 फिल्मी हस्तियों को खुद या अपने वकील के माध्यम से उनके कोर्ट में हाजिर होना होगा। हाजिर होने की तारीख 7 अक्टूबर तय की गई है। डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के आदेश के मुताबिक सलमान खान, करण जौहर, आदित्य चोपड़ा, साजिद नाडियाडवाला, संजय लीला भंसाली, एकता कपूर, भूषण कुमार और दिनेश विजयन को 7 अक्टूबर को हाजिर होना है। इस बाबत इन सबको कोर्ट नोटिस भेजा जा चुका है। इन फिल्मी हस्तियों के खिलाफ अधिवक्ता सुधीर ओझा ने परिवाद दाखिल कर सुशांत की मौत के लिए इन्हें जिम्मेदार बताया था। आपको बता दें कि इस बीच सुशांत सिंह राजपूत की मौत की जांच के दौरान ड्रग्स एंगल सामने आने के बाद से नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो यानी एनसीबी ताबड़तोड़ छापेमारी की कार्रवाई कर रहा है। शुक्रवार को एनसीबी की टीम ने इस मामले में एक बड़े ड्रग पेडलर को गिरफ्तार किया है। राहिल विश्राम नाम के इस ड्रग पेडलर के पास से एनसीबी को तकरीबन 1 किलो ड्रग्स मिली है। इन ड्रग्स की कीमत 3 से 4 करोड़ के आसपास बताई जा रही है। इसके अलावा एनसीबी की टीम को राहिल के घर से 4.5 लाख रुपए कैश भी मिला है। अभी तक की खबर के मुताबिक राहिल का बॉलीवुड सेलिब्रिटीज के साथ सीधा लिंक था और वह बॉलीवुड की पार्टियों में आया भी करता था। रिया ड्रग्स केस में एनसीबी की टीम मुंबई से लेकर गोवा तक के ड्रग्स नेटवर्क की तलाश में जुट गई है। अभी तक जितने भी ड्रग पेडलर पकड़े गए हैं उनके कनेक्शन शोविक और रिया से मिले हैं। एनसीबी की टीम चाहती है कि वह इन पेडलर के जरिए इस पूरी चेन का पता लगाए, जिससे मुंबई के साथ ही पूरे देश में पहुंचाई जा रही ड्रग्स के नेटवर्क का खुलासा किया जा सके। एनसीबी के जोनल डायरेक्टर समीर वानखेड़े और उनकी टीम ने मुंबई के पोवाई में छापा मारा और 2 से 3 लोगों को हिरासत में ले लिया। इनके पास से भी टीम को लगभग आधा केजी के करीब बड मिली है। 1 ग्राम बड की कीमत 6 से 8 हजार के बीच बताई जा रही है। बताया जा रहा है कि बाजार में इस पूरी बड की कीमत करीब 30 से 40 लाख रुपए के आसपास है। मादक पदार्थ मामले की जांच कर रही एनसीबी की विशेष जांच टीम यानी एसआईटी ने रिया, उनके भाई सोविक, सुशांत सिंह राजपूत के प्रबंधक सैमुअल मिरांडा, घरेलू सहायक दीपेश सावंत और अन्य को गिरफ्तार कर चुकी है। वे अभी न्यायिक हिरासत में हैं। मामले से संबंधित धनशोधन की तहकीकात कर रहे ईडी यानी प्रवर्तन निदेशालय ने रिया के फोन से मिली सोशल मीडिया चैट को एनसीबी के साथ साझा किया था, जिसमें प्रतिबंधित मादक पदार्थ के इस्तेमाल का संकेत मिलता है। इसके बाद एनसीबी ने मामले की जांच शुरू की।